इंडियन फंकार, कविता, गजल, गीत के दुनिया में उभरता हुआ एक बहुत शांदार मंच है जो राष्ट्रिये और अंतराष्ट्री अस्तर पर फंकारों को एक मंच प्रदान कर रहा है यह इसकी यात्रा, इंडियन फंकार की यात्रा बहुत दूर तक जाएगी और इस प्लेट्फॉर्म पे, इस मंच पे सवार लोग बहुत लंबी यात्रा करेंगे और आनंद भी उठाएंगे, ऐसी हमारी शुबकामना है और ऐसी हमें पूरी उम्मीद भी है आज इंडियन फंकार के इस मंच पे मैं रवी आर कुमार आपके सामने एक गजल लेके आया हूँ आप समाद फरमाएं, पेश है, एक गजल, कि अंधेरों के मिजाज, जो अकसर बदल रहे हैं, अहतियातन दिन में अब चराग जल रहे हैं दिन में भी चराग जलाने पर अंधेरों के मिज़ाज जो अकसर बदल रहे हैं एहतियातन दिन में अब चराग जल रहे हैं और चिनगारियों की खेती देखिए आज आतंकवाद का माहौल है लोग एक गुसरे को जलाने में लगे हैं सिंगारियों की खेती जिनका प्रिये शगल था, डरते हैं लप्टों से जो उनके घर से निकल रहे हैं, परिणाम तो यही होना है, अंत तो यही होना है, और एक शेर्प अर्ज है, कि जिनकी न थी आउकात की नजरें मिला सकें, सूरज पे थूकने में वो ही सफल रहे हैं, और गाता हूँ गीत प्यार के, गाता हूँ गीत प्यार के, गर तुम समझ सको, वैसे अपने पसंद भी बिस्मिल की गजल रहे हैं, और चटानों की हकीकत इतनी लचर नहीं थी, गर्मी की खबर सुनके ही बरफ से पिखल रहे हैं, और खाई थी कस्मे जिनने ये कस्मे वादे प्यार वफा, आएए इस पर एक शेर सुनते हैं, कि खाई थी कस्मे जिनने इसी राह चलने की, इस हल किसी बारिश में देखो कैसे फिसल रहे हैं, और बाजुए कातिल का जोर आजमा ही लेंगे हम, बाजुए कातिल का जोर आजमा ही लेंगे हम, हम सोचा था भीड में रहें, पर दम निकल रहें, ये जिन्दगी की राहें क्या क्या सिखा गई, ये पूरी जिन्दगी सीखने और समझने में निकल जाती है, ये जिन्दगी की राहें क्या क्या सिखा गई संभले थे लड़कड़ाए हम अब फिर सम्हल रहे हैं और जुदाई भी तेरी मुझे को तनहा न कर सकी है अर्ज किया है कि जुदाई भी तेरी मुझे को तनहा न कर सकी है यादों के काफिले अब मेरे साथ चल रहे हैं इमानों वफा के किस से सुनसुन के सोचता हूँ, क्या शब्द भी अब अपनी परिभाशा बदल रहे हैं। अगर आपको ये मेरी गजल पसंद आए, अच्छी लगी हो, तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।